जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, Indian Agri Point के एक और नए वीडियो के साथ मैं अक्षय वडजे आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम Voliam Targo इस कीटनाशक के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लेने वाले हैं। यानी ये कीटनाशक क्या है, इसमें कौन से टेक्निकल आते हैं, कैसे काम करते हैं, साथ ही साथ जानेंगे कि कौन कौन सी फसलों में आप इसे डाल सकते हो, कौन से कीटों के ऊपर ये अच्छी तरीके से रिजल्ट दिखाता है, साथ ही साथ कौन सी स्टेज में एप्लीकेशन करना चाहिए और कौन सी स्टेज में एप्लीकेशन आपको नहीं करना चाहिए, रेसिडुअल एक्टिविटी क्या है, यानी कितने दिनों तक काम करता है, फास्टनेस क्या है और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको इसका डोज कितना लेना है, सबके बारे में आगे चल के हम बात करेंगे। तो वीडियो ज़रूर अंत तक देखिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों देखिए, Voliam Targo Syngenta कंपनी का एक कीटनाशक है। इसमें आपको दो टेक्निकल देखने को मिल जाते हैं। पहला टेक्निकल है chlorantraniliprole 4.3% आपको इसमें देखने को मिल जाता है और उसके साथ दूसरा जो टेक्निकल आता है इसमें abamectin 1.7% SC formulation में आपको देखने को मिल जाता है। तो एससी का मतलब होता है सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट, यानी सफ़ेद लिक्विड गाढ़े फॉर्म में दवा आ जाती है। दोस्तों इस Voliam Targo कीटनाशक में दो टेक्निकल होने की वजह से दोनों की अलग अलग मोड ऑफ एक्शन है, तो थोड़ी जानकारी उनके बारे में लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे chlorantraniliprole की बात करते हैं। तो ये जो टेक्निकल है ग्रुप 28 का टेक्निकल है। आपको पता है कि ये जो एफएमसी कंपनी का coragen आता है उसमें भी ये सेम टेक्निकल आपको देखने को मिल जाता है और आपने coragen को तो पहले यूज़ किया होगा। आपको पता है coragen जो इलिया होती है उनके ऊपर काफ़ी बेहतरीन तरीके से कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक दोनों तरीके से काम करता है। तो बेसिकली इस प्रोडक्ट में भी chlorantraniliprole ऐसे ही यहाँ पे काम करता है। और दूसरा टेक्निकल अबामेक्टिन की यहाँ पे बात करते हैं तो अबामेक्टिन एक ग्रुप छः नंबर का कीटनाशक है जो कि आपको क्रिस्टल की अबासिन इस प्रोडक्ट में भी देखने को मिल जाता है, जो खासकर sucking pest यानी जो रस चूसक कीट होते हैं उनके ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है। ये कॉन्टैक्ट और स्टमक पॉइजन एक्शन दोनों की दोनों ही ओर से काम करता है। कॉन्टैक्ट यानी संपर्क में आने के बाद ये कीटकों के ऊपर असर दिखाता है और स्टमक पॉइजन एक्शन यानी क्या होता है, जब हम स्प्रे करते हैं और स्प्रे के बाद जब कीटक कुछ खाना खाने का प्रयास करता है या फिर रस चूसने का प्रयास करता है तो उस दौरान ये जो टेक्निकल होता है उनके पेट के अंदर जाता है और बाद में वहाँ पे जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होती है उसके ऊपर अटैक करके कीटकों को वहाँ पे लकवाग्रस्त बना देता है, जिसके कारण कीटक कुछ खाना पानी नहीं बना पाता और वहाँ पे खाना पानी न मिलने की वजह से उसकी वहाँ पे मृत्यु हो जाती है। तो कुछ इस प्रकार से ये दोनों टेक्निकल काम करते हैं। और यहाँ पे इस कीटनाशक की एक महत्वपूर्ण बात ऐसी है कि इसमें ट्रांसलेमिनर एक्शन है। तो ट्रांसलेमिनर एक्शन क्या होती है दोस्तों, जब हम इस दवा का छिड़काव करेंगे, छिड़काव के बाद हम पत्ती के ऊपर अगर स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के बाद ये पत्ती के ऊपर अगर ऊपरी सरफेस पे भी ये दवा पड़ती है तो पत्ती से आर पार हो जाती है, दूसरी ओर आ जाती है, जिसके कारण पत्ती की पिछली भाग में छुपे हुए जो भी sucking pest होते हैं, आपको पता है माइट्स वगैरह खासकर पत्ती की पिछली भाग में ही रहना पसंद करते हैं, तो वहाँ पे जाकर यह दवा उन तक भी पहुँच जाती है, जिसके कारण उन तक भी अच्छी तरीके से हमें नियंत्रण मिलता है। तो ट्रांसलेमिनर एक्शन का ये बेनिफिट्स है, तो Voliam Targo में आपको ट्रांसलेमिनर एक्शन भी देखने को मिल जाती है। दोस्तों आप यहाँ पे मोटा मोटा कह सकते हो Voliam Targo coragen और अबासिन का एक कॉम्बिनेशन प्रोडक्ट है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से जो इल्लियाँ होती है उनके ऊपर भी काम करता है और sucking pest माइट्स वगैरह उनके ऊपर भी काम करता है, जो कि आगे चल के हम जानने वाले हैं कि कौन से कीटों के ऊपर, कौन से इल्लियों के ऊपर ये काम करता है। दोस्तों Voliam Targo इस कीटनाशक का एप्लीकेशन आप सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय फसलें, अनाज वर्गीय फसलें, साथ ही साथ बागवानी फसलों में भी कर सकते हो, जिसमें अंगूर, अनार, मिर्च, शिमला मिर्च, टमाटर, बैंगन, करेला, मिर्ची, भिंडी, सोयाबीन आदि सभी प्रकार की फसलों में कर सकते हो। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कीटनाशक है, यानी एक साथ कई कीटों एवं इल्लियों के ऊपर, रस चूसक कीटों के ऊपर ये काम करता है, जिसमें खासकर ये इल्लियों की बात करें तो जो बोरर होते हैं, छेदक होते हैं, fruit borer यानी फल छेदक, shoot borer, pod borer, साथ ही साथ तना छेदक यानी stem borer, बॉलवर्म जिसमें pink bollworm, American bollworm, spotted bollworm, semilooper जिसमें काली और हरी दोनों semilooper के ऊपर अच्छी तरीके से ये नियंत्रण देता है। और sucking pest की अगर बात करें तो दोस्तों इसमें अबामेक्टिन होने की वजह से जो माइट्स होते हैं, माइट्स के ऊपर जिसमें रेड माइट हो गया, येलो माइट हो गया, दोनों माइट्स के ऊपर ये जो दवा होती है बहुत ही अच्छी तरीके से काम करती है। खासकर मिर्च की फसल में बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। साथ ही साथ दोस्तों जो thrips होता है, thrips के ऊपर भी ये जो कीटनाशक है बहुत ही अच्छा काम करता है। व्हाइट फ्लाई, Aphid, jassid जैसे और भी जो रस चूसक कीट होते हैं उनके ऊपर यह दवा अच्छी तरीके से काम करती है। और एप्लीकेशन की स्टेज की अगर बात की जाए तो दोस्तों Voliam Targo कीटनाशक की टॉक्सिसिटी ब्लू लेवल की है, तो आप इसे किसी भी फसल की किसी भी अवस्था में डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, फ्लावर ड्रॉपिंग की कोई भी समस्या आपको नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ पे अबामेक्टिन होने की वजह से दोस्तों जो पॉलिनेशन के लिए मित्र कीट होते हैं उनके लिए थोड़ी यहाँ पे समस्या बन सकती है, लेकिन ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वहाँ पे भी आपको नहीं आएगा। तो फ्लावरिंग स्टेज में भी अगर आपको Voliam Targo का इस्तेमाल करना है तो आप डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। और कॉम्बिनेशन की बात करें तो आपको इस कीटनाशक को हो सके तो प्लेन ही स्प्रे करना है, किसके साथ कॉम्बिनेशन नहीं करना है। आप सिर्फ सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर आती है उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन करके स्प्रे कर सकते हो, बाकी आपको ज़्यादा इसका मिक्सिंग नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और result time की बात करें यानी रेसिडुअल एक्टिविटी कितने दिनों तक की है, तो लगभग पंद्रह दिनों तक बहुत ही शानदार रिजल्ट हमारी फसल में देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको दूसरा स्प्रे लेना है तो आपको पहले स्प्रे से आपको पंद्रह से बीस दिन का गैप रखकर दूसरा स्प्रे आपको लेना चाहिए। और रेन फास्टनेस की बात करें तो दो घंटे का रेन फास्टनेस है, यानी छिड़काव के बाद दो घंटे बाद बारिश भी हो जाए तो भी आपको 80 से पचासी परसेंट इस कीटनाशक के रिजल्ट वहाँ पे मिल जाते हैं। और फाइनली अब जानते हैं इस कीटनाशक की सबसे महत्वपूर्ण बात की आपको क्या डोज इसका लेना है। तो दोस्तों Voliam Targo कीटनाशक को आपको पर एकड़ के हिसाब से ढाई सौ एम एल यूज़ करना है, 150 से 180 लीटर पानी के हिसाब से। अगर आपकी टंकी 15 से 20 लीटर के आसपास है तो आपको 20 से 25 एम एल इस कीटनाशक का प्रयोग वहाँ पे करना है और 250 ml आपको 150 से 180 लीटर पानी में इसका प्रयोग करना है। और प्राइस यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा, इसकी पैकिंग 100 ml, 250 ml, 500 ml, 1 litre में अवेलेबल है। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई तक वीडियो शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी करना और हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करना। चलिए मिलते हैं आगे ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय।